नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 20 दिसंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। म्यूटेशन में अब नाम के साथ जमीन के नक्शे में हुआ परिवर्तन भी दिखेगा। सूबे में 11 सड़कों व तीन सौ सैंतीस पुलों का निर्माण। जननी एवं बाल सुरक्षा योजना के तहत मिलती है इतनी राशि। 31 दिसंबर तक निपटा ले ये जरूरी काम। केकेआर ने खरीदा आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगा खिलाड़ी। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Chhattisgarh Police में 6100 कांस्टेबल भर्ती के लिए आवेदन शुरू। Chhattisgarh Police मुख्यालय नवा रायपुर द्वारा आरक्षक संवर्ग में जिला पुलिस बल के पाँच हजार नौ सौ सड़सठ पदों तथा सशस्त्र बल के एक सौ तैंतीस पदों समेत कुल 6100 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website C G police dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवारों को बारहवीं पास या कोई समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। इसके साथ ही उम्मीदवार की आयु 1 जनवरी 2023 को 18 से 28 वर्ष के बीच होनी चाहिए। अधिकतम आयु सीमा में राज्य के आरक्षित वर्गों के उम्मीदवारों को छूट दी जानी है। अन्य राज्यों के उम्मीदवारों को अनारक्षित वर्ग में आवेदन करना होगा। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना का लाभ पाने के लिए इस दिन तक करें आवेदन। बिहार सरकार के अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के द्वारा राज्य के अंदर एवं राज्य के बाहर के संस्थानों में प्रवेशकोत्तर कक्षा ग्यारहवीं एवं उच्चतर कक्षाओं में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना के तहत लाभ प्रदान किया जाता है। ऐसे में अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आप इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की जानकारी के लिए अभ्यर्थी H T T P colon slash slash P M S online dot B I H dot N I C dot in पर जा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना का लाभ उठाने के लिए सरकार की ओर से कुछ पात्रता निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक बिहार राज्य का स्थायी निवासी होना चाहिए। आवेदक अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति का होना चाहिए। आवेदक केंद्र राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त गैर सरकारी संस्थान में सत्र दो हजार तेईस चौबीस में अध्ययनरत हो और वार्षिक पारिवारिक आय अधिकतम तीन लाख रुपए तक का हो। विशेष जानकारी के लिए संबंधित जिला अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण कार्यालय या जिला शिक्षा कार्यालय से संपर्क करें। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे रॉयल भूटान मठ के बारे में। रॉयल भूटान मठ बिहार के बोधगया में स्थित एक शानदार बौद्ध मठ और मंदिर है। गौतम बुद्ध के जीवन से महत्वपूर्ण उदाहरणों को मिट्टी की नक्काशी में दर्शाने वाला मठ के रूप में प्रसिद्ध है, जो दुनिया भर से लाखों बौद्ध अनुयायियों को अपनी तरफ आकर्षित करती है। भूटान के राजा ने इस मठ का निर्माण भगवान बुद्ध को श्रद्धांजलि अर्पित करने हेतु करवाया था। यह मठ निश्चित रूप से अपनी शानदार वास्तुकला, शांति और भगवान बुद्ध की सात फीट ऊंची प्रतिमा से आपको प्रभावित करेगा।
शाश्वत शांति की तलाश में दुनिया के विभिन्न हिस्सों से लोग इस मठ में आते हैं। बौद्ध मानते हैं कि भिक्षुओं की आध्यात्मिक खोज से पूरे समुदाय को लाभ होता है और उनके अनुष्ठान समृद्धि और सुरक्षा लाते हैं। सूबे में 11 सड़कों व तीन सौ सैंतीस पुलों का निर्माण। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत आठ अरब तिरासी करोड़ छिहत्तर लाख अठहत्तर हजार रुपए की लागत से बिहार के 22 जिलों में 11 सड़क व तीन सौ सैंतीस पुलों का निर्माण किया जाना है। इसके लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय की सहमति के बाद ग्रामीण कार्य विभाग के द्वारा डीपीआर तैयार कर ली गई है और साथ ही विभाग के द्वारा इसके डीपीआर को मंजूरी दे दी गई है। बता दें कि विभागीय अधिकारियों के अनुसार ग्यारह सड़कों की लंबाई साठ दशमलव तीन शून्य किलोमीटर है, जबकि तीन सौ सैंतीस पुलों की लंबाई नौ हजार तीन सौ सात दशमलव एक आठ मीटर है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत सड़कों के निर्माण में आने वाले खर्च की साठ फीसदी राशि केंद्र सरकार के द्वारा दी जाती है, तो वहीं चालीस फीसदी राशि बिहार सरकार के द्वारा दी जाती है। मालूम हो कि इस योजना के तहत पाँच साल तक बनने वाली सड़कों व पुलों की मरम्मत होगी। वहीं जिन बाईस जिलों में सड़कों व पुलों का निर्माण होना है उनमें अररिया, अरवल, बांका, भागलपुर, बेगूसराय, छपरा, दरभंगा, पूर्वी चंपारण, गया, गोपालगंज, katihar, kishanganj, madhepura, मधुबनी, muzaffarpur, पूर्णिया, सहरसा, samastipur, sitamarhi, सुपौल, vaishali और पश्चिम चंपारण के नाम शामिल हैं। इकतीस दिसंबर तक निपटा ले ये जरूरी काम। कुछ ही दिनों में दिसंबर महीने की समाप्ति हो जाएगी और फिर नए साल का आगाज हो जाएगा। ऐसे में आपके पास कुछ ऐसे काम बाकी हैं जो आपको किसी भी हाल में इकतीस दिसंबर 2023 तक किसी भी हाल में पूरे करने हैं, नहीं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकम टैक्स भरने की आखिरी तारीख इकतीस जुलाई थी, लेकिन अगर आपने उस दौरान इनकम टैक्स नहीं भरा था तो आप इकतीस दिसंबर 2023 तक लेट फीस के साथ अपडेटेड आईटीआर दाखिल करवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं तो इकतीस दिसंबर से पहले अपने अकाउंट में नॉमिनी जोड़ ले, नहीं तो आपका म्यूचुअल फंड अकाउंट फ्रीज हो सकता है। इकतीस दिसंबर से पहले आप उन यूपीआई आईडी का इस्तेमाल जरूर कर ले जिनका आपने एक साल से इस्तेमाल नहीं किया है, वरना आपका वो यूपीआई आईडी इनएक्टिव हो जाएगा। आरबीआई के दिशा निर्देश के अनुसार संशोधित लॉकर एग्रीमेंट को चरणबद्ध तरीके से लागू करने के लिए इकतीस दिसंबर 2023 तक की अंतिम तारीख निर्धारित की गई है। एसबीआई की विशेष एफडी योजना एसबीआई अमृत कलश स्कीम की आखिरी तारीख इकतीस दिसंबर 2023 तक है। जननी एवं बाल सुरक्षा योजना के तहत मिलती है इतनी राशि। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत जानकारी देते हुए बताया गया है कि राज्य में माता एवं शिशु मृत्यु दर में कमी लाने और स्वास्थ्य संस्थानों में प्रसव को बढ़ावा देने हेतु गर्भवती महिलाओं को गुणवत्तापूर्ण प्रसव के पहले एवं प्रसव के बाद जननी एवं बाल सुरक्षा योजना के तहत स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाती है और साथ ही कुछ प्रोत्साहन राशि भी दी जाती है, जिसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक गर्भवती महिला को एक हजार चार सौ रुपए दिए जाते हैं, तो वहीं आशा कार्यकर्ताओं को छह सौ रुपए, शहरी क्षेत्र के महिला लाभार्थी को एक हजार रुपए और शहरी क्षेत्र के आशा कार्यकर्ताओं को चार सौ रुपए दिए जाते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस प्रोत्साहन राशि का भुगतान डीबीटी के माध्यम से सीधे लाभुक के बैंक खाता में किया जाता है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आशा कार्यकर्ता से संपर्क करें या टोल फ्री नंबर एक शून्य चार पर भी संपर्क कर सकते हैं। बिहार घूमने आए देश दुनिया से रिकॉर्ड छह दशमलव सात चार करोड़ पर्यटक। पर्यटन विभाग के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बिहार में इस साल अक्टूबर तक रिकॉर्ड छह दशमलव सात चार करोड़ पर्यटक भ्रमण के लिए आए हैं, जिसमें देशी और विदेशी दोनों पर्यटक शामिल हैं। बता दें कि इन छह दशमलव सात चार करोड़ पर्यटक में से देशी पर्यटकों की संख्या जहां छह दशमलव सात शून्य करोड़ रही, तो वहीं विदेशी पर्यटकों की संख्या तीन दशमलव छह दो लाख रही। बता दें कि आंकड़ों के अनुसार इस साल जनवरी से अक्टूबर तक में बिहार में आए पर्यटकों की संख्या पिछले साल की तुलना में तीन गुना ज्यादा है। वहीं अगर साल दो हज़ार बाईस की बात करें तो उस दौरान केवल छियासी हजार आठ सौ उनतीस विदेशी पर्यटक ही बिहार पहुंचे थे। वहीं सबके अलावा आपको यह भी बता दें कि बिहार में पर्यटकों का सबसे पसंदीदा जगह राजगीर है। इस साल यहां आने वाले पर्यटकों की संख्या तीन करोड़ चौबीस लाख से अधिक है। वहीं राजगीर के बाद इस सूची में दूसरा पसंदीदा स्थान पर्यटकों का patna है, जहां संतावन लाख चौदह हजार देसी पर्यटक घूमने आए। वहीं विदेशी पर्यटकों को गया, बोधगया और vaishali पसंद आया। म्यूटेशन में अब नाम के साथ जमीन के नक्शे में हुआ परिवर्तन भी दिखेगा। एक अप्रैल से प्रदेश में होने वाले म्यूटेशन में नाम के साथ जमीन के नक्शा में परिवर्तन दिखना भी शुरू हो जाएगा। मालूम हो कि अप्रैल से जिन जिलों में सर्वे का काम पूरा हो रहा है, वहां इस नई व्यवस्था से ही म्यूटेशन होगा। हालांकि फरवरी महीने से sheohar जिले के सभी छह अंचल से पायलट प्रोजेक्ट के तहत इस नई व्यवस्था की शुरुआत हो जाएगी। इसके अलावा जमीन खरीदने वालों को उनके जमीन का वो नक्शा भी मिलेगा जिसकी उन्होंने खरीद की है, जिसमें जमीन की चौहद्दी भी दिखाई देगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि म्यूटेशन के लिए सॉफ्टवेयर को आईआईटी रुड़की द्वारा विकसित किया जा रहा है, जो अंतिम चरण में है। बता दें कि जैसे जैसे मौजों में भूमि सर्वेक्षण का काम पूरा होगा, वैसे वैसे उन मौजों में नए सॉफ्टवेयर के मुताबिक म्यूटेशन शुरू होगा। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे वाल्मीकि प्रसाद सिंह के बारे में। वाल्मीकि प्रसाद सिंह भारत के सिक्किम के चौदहवें राज्यपाल थे। वह एक सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी हैं और उन्होंने भारतीय संस्कृति, विशेष रूप से उत्तर पूर्व भारत की संस्कृति से संबंधित किताबें और लेख लिखे हैं। उनकी प्रमुख पुस्तकों में बहुधा एंड the post नौ बटा ग्यारह वर्ल्ड और the problem of change a study of North East India शामिल है। उन्होंने रिकॉर्ड अंकों के साथ प्रथम श्रेणी में प्रथम स्थान प्राप्त किया और कई स्वर्ण पदक भी जीते। वह उन्नीस वर्ष की उम्र में patna विश्वविद्यालय में राजनीति विज्ञान के स्नातकोत्तर विभाग में व्याख्याता बन गए। पिछले चार दशकों में श्री बीपी सिंह ने असम के साथ साथ भारत सरकार में भी कई महत्वपूर्ण पदों पर कार्य किया है। उन्हें Jawaharlal Nehru fellowship, Queen Elizabeth fellowship और महात्मा गांधी नेशनल फेलो सहित कई पुरस्कार और फेलोशिप प्राप्त हुए हैं। उन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में भारत के राष्ट्रपति से उत्कृष्ट सार्वजनिक सेवा के लिए गुलजारी लाल नंदा पुरस्कार और दो हज़ार तीन में दलाई लामा से मैन ऑफ लेटर्स पुरस्कार भी मिला है।
पुआल से बनाए सस्ता और पौष्टिक पशु चारा। अगर आपके पास भी पुआल है तो आप उसका इस्तेमाल सस्ता और पौष्टिक पशु चारा बनाने के लिए कर सकते हैं। बता दें कि पुआल जलाने से वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और मीथेन गैसों की मात्रा बढ़ जाती है। साथ ही खेत की मिट्टी में पाए जाने वाले केंचुआ एवं राइजोबिया बैक्टीरिया भी मर जाते हैं। ऐसे में आप इनका इस्तेमाल पशु चारे के तौर पर कर सकते हैं। इससे जहां पुआल का निपटारा आसानी से हो सकेगा, वहीं पशुओं के लिए सस्ता चारा उपलब्ध हो सकेगा। यदि पुआल का इस्तेमाल किया जाए तो चारा की कीमत तुलनात्मक रूप से काफी कम हो जाती है। पुआल का चारा बनाने के लिए गेहूं एवं धान के पुआल को सुखाकर, काटकर तथा इसे यूरिया उपचारित कर संरक्षित किया जा सकता है। धान एवं गेहूं के भूसे का यूरिया उपचार करने से उसकी पौष्टिकता बढ़ती है। साथ ही प्रोटीन की मात्रा भी उपचारित भूसे में बढ़ जाती है। किसान चारे की कमी के समय पशुओं को हरे चारे के साथ पुआल को मिलाकर इस मिश्रण का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे जुड़ी विशेष जानकारी के लिए पशु स्वास्थ्य एवं उत्पादन संस्थान बिहार patna के नियंत्रण कक्ष से दूरभाष संख्या शून्य छह एक दो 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 छह शून्य चार नौ पर संपर्क करें। अब रविवार को भी शिक्षा विभाग के अधिकारी पहुंचेंगे ऑफिस। इन दिनों बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा लगातार कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब उनके द्वारा एक और नया फरमान जारी किया गया है, जो कि शिक्षा विभाग के अधिकारियों के लिए है। बता दें कि जारी किए गए नए फरमान के तहत राज्य के सभी जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी को हर रविवार जिला मुख्यालय स्थित शिक्षा विभाग के कार्यालय में उपस्थित रहना होगा। मालूम हो कि इस दौरान शिक्षा सेवा के पदाधिकारी की समीक्षा बैठक की जाएगी, जिसमें शिक्षा विभाग के वरीय अधिकारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़ेंगे और फिर इस बैठक में विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक भी जुड़ेंगे और हाई लेवल मीटिंग होगी, जिसमें यह जानकारी ली जाएगी कि एक सप्ताह में अधिकारियों के द्वारा जिले में क्या क्या कार्य किया गया है, कितने विद्यालयों का निरीक्षण किया गया है और विद्यालयों में छात्रों की उपस्थिति क्या है, मिशन दक्ष कार्यक्रम कैसा चल रहा समेत कई बिंदुओं पर जानकारी ली जाएगी। गंडक को घड़ियाल संरक्षण क्षेत्र बनाने की तैयारी। घड़ियालों का सबसे बड़ा केंद्र देश में चंबल के बाद गंडक नदी है, जहां स्वच्छ जल और बगैर मिट्टी की बालू युक्त तलहटी होने से घड़ियाल की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में इसको देखते हुए बिहार राज्य वन्य प्राणी परिषद, वन विभाग एवं डब्ल्यूटीआई की ओर से वर्ष 2014 से यहां घड़ियालों के संरक्षण एवं संवर्धन पर काम किया जा रहा है और इनकी नियमित रूप से मॉनिटरिंग की जा रही है। इस बारे में डब्ल्यूटीआई के संयुक्त निदेशक डॉक्टर समीर कुमार सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि बिहार में सिर्फ गंडक में ही घड़ियाल पाए जाते हैं। मार्च में सर्वे के दौरान वाल्मीकि नगर से फतेहाबाद तक गंडक में करीब 140 किलोमीटर में घड़ियालों की संख्या सबसे अधिक देखी गई है। उन्होंने बताया कि कोई खास प्रबंधन नहीं होने के बावजूद भी साठ प्रतिशत अंडे सुरक्षित रह जाते हैं, लेकिन अब इस 140 किलोमीटर को संरक्षित क्षेत्र बनाने पर काम हो रहा है। वहीं पश्चिम चंपारण के डीएम दिनेश कुमार राय के द्वारा कहा गया कि गंडक नदी में घड़ियालों की बढ़ रही संख्या को देखते हुए रतवल धनहा में अधिवास केंद्र स्थापित करने की पहल की गई है। स्वच्छ गंगा समिति में इसका प्रस्ताव रखा गया है।
मनोज बाजपेयी ने अमिताभ बच्चन के साथ किए काम को याद करते हुए किया ये खुलासा। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में से एक मनोज बाजपेयी को आज किसी की पहचान की जरूरत नहीं है। वहीं मनोज बाजपेयी के द्वारा बॉलीवुड हंगामा के साथ हुए एक साक्षात्कार में अमिताभ बच्चन के साथ किए गए काम को याद करते हुए कुछ बातों का खुलासा किया। उन्होंने कहा कि अमित जी लगन से काफी रिहर्सल करते हैं। उन्होंने कहा कि मैंने उनके साथ तीन या चार फिल्में की हैं, आप उनके संकेतों के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते। कुछ बार उन्होंने थोड़ा सुधार किया। इसके साथ ही उन्होंने एक घटना साझा की और कहा कि अमित जी ने उनसे पूछा, सुनो क्या तुमने कुछ बदला है? मनोज ने जवाब दिया, मुझे नहीं पता। बिग बी ने कहा, मुझे लगता है कि आपने कुछ बदल दिया है। उन्होंने किसी को बुलाया और कहा, चलो फिर से सीन देखते हैं। मनोज बाजपेयी ने कहा कि आप उनके साथ सुधार नहीं कर सकते, आप जो चाह रहे, लेकिन अमित जी को संकेत दे। मैंने एक बार अमिताभ बच्चन से सीखी है कि उन्हें रिहर्सल करना बहुत पसंद है। बिहार में बदलने लगा मौसम का मिजाज। बिहार में ठंड ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। सुबह, शाम और रात में मौसम काफी ठंडा रहता है। हालांकि अभी तक शीतलहर का प्रकोप उतना अधिक नहीं है। मौसम विज्ञान के विशेषज्ञों का कहना है कि जब तक घना कोहरा पड़ना शुरू नहीं होगा तब तक बिहार में कड़ाके की ठंड नहीं पड़ेगी। बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार हिमालय क्षेत्र में हो रही बर्फबारी और वहां से होकर आने वाली उत्तर पश्चिमी हवा के कारण राज्य के तापमान में गिरावट आ सकती है, जो आने वाले तीन दिनों तक यानी बाईस दिसंबर तक बना रह सकता है। वहीं पच्चीस दिसंबर के बाद राज्य में ठंड बढ़ने की संभावना है। patna मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान बिहार का मौसम शुष्क बना रहेगा। तापमान में किसी विशेष परिवर्तन की संभावना नहीं है। हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा या धुंध राज्य के अधिकांश भागों के एक या दो स्थानों में सुबह के समय छाए रहने का पूर्वानुमान है। बिहार में अगले चार दिन तक अधिकतम तापमान के बाईस से चौबीस डिग्री के आसपास रहने की संभावना है। वहीं इन्हीं अगले चार दिनों तक राज्य का न्यूनतम तापमान आठ से बारह डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। मैट्रिक और इंटर परीक्षार्थी की काउंसलिंग फेसबुक लाइव से करेंगे शिक्षक। इंटर और मैट्रिक के परीक्षा में शामिल होने वाले छात्र छात्राओं में किसी प्रकार का भय न रहे, इसको लेकर राज्य के सरकारी स्कूल के शिक्षकों के द्वारा फेसबुक लाइव का बच्चों से बात किया जाएगा और उनकी समस्याओं का समाधान निकालने का काम किया जाएगा। बता दें कि इसके लिए टीचर्स ऑफ बिहार की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। वहीं इस काम को करने के लिए छह हजार शिक्षकों को जोड़ा गया है, जो कि विषयवार शिक्षक है। ऐसे में इन सभी शिक्षकों का समय अलग अलग होगा ताकि छात्र सभी शिक्षकों से बातचीत कर सके और अपनी परेशानियों को दूर कर सके। वहीं वैसे छात्र जिनका सिलेबस अब तक पूरा नहीं हो पाया है, उनके सिलेबस को भी पूरा करवाने का काम किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि छात्र इन शिक्षकों से काउंसलिंग के लिए टीचर्स ऑफ बिहार की वेबसाइट पर जारी किए गए विषयवार शिक्षकों के शेड्यूल से जुड़ सकेंगे। वहीं शिक्षकों के द्वारा किए गए इस काउंसलिंग सेशन को रिकॉर्ड किया जाएगा, जिसे बाद में यूट्यूब पर डाला जाएगा। अयोध्या के राम जी की रसोई की जिम्मेदारी उठाएंगे patna वाले हनुमान जी।
22 जनवरी 2024 को अयोध्या में राम मंदिर का शुभारंभ होने वाला है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले बिहार की राजधानी patna में स्थित हनुमान मंदिर के द्वारा अयोध्या राम मंदिर को 15 जनवरी को 2 करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी। मालूम हो कि इससे पहले भी हनुमान मंदिर के द्वारा अयोध्या राम मंदिर को 8 करोड़ की राशि दी जा चुकी है। वहीं वहीं इन सब के अलावा अयोध्या राम मंदिर की रसोई की जिम्मेदारी भी patna हनुमान मंदिर के द्वारा ही उठाई जाएगी, जो कि सुबह से रात तक चलेगी। इस बारे में महावीर मंदिर ट्रस्ट के सचिव किशोर कुणाल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि मंदिर का शुभारंभ 22 जनवरी 2024 को होगा। अयोध्या राम मंदिर के निर्माण में patna हनुमान मंदिर की भूमिका बढ़ चढ़ कर रही है। कोर्ट में केस लड़ने से लेकर साक्ष्य उपलब्ध करवाने तक में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई है। अकाउंट खुलने पर पहली राशि दो करोड़ रुपए की और अब तक आठ करोड़ रुपए यहाँ से दिए गए हैं। जनवरी महीने में दो करोड़ रुपए और दिए जाएंगे। अयोध्या के मंदिर में प्रसाद के लिए बिहार से गोविंद भोज चावल भेजा गया है, जबकि अखंड ज्योति के लिए घी की भी व्यवस्था यहीं से की गई है। और अब बिहार के मिथिलांचल से यहाँ का प्रसिद्ध उपहार भेंट के तौर पर भेजने की योजना बनाई है। मुंगेर विश्वविद्यालय के पहले दीक्षांत समारोह में आज शामिल होंगे राज्यपाल। आज यानी कि 20 दिसंबर को मुंगेर विश्वविद्यालय का पहला दीक्षांत समारोह आयोजित होने वाला है, जिसमें बिहार के राज्यपाल सह कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर भी शामिल होंगे। ऐसे में इनके आगमन को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज मुंगेर विश्वविद्यालय का पहला दीक्षांत समारोह डीजे कॉलेज में आयोजित किया जाने वाला है, जो कि सुबह ग्यारह बजे से दोपहर दो बजे तक आयोजित किया जाएगा। वहीं इस दीक्षांत समारोह में राज्यपाल के द्वारा टॉपर्स के बीच मेडल और प्रमाण पत्र का वितरण भी किया जाएगा। बता दें इस दीक्षांत समारोह में राज्यपाल के अलावा उनकी पत्नी अनघा राजेंद्र आर्लेकर तथा संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी के पूर्व कुलपति प्रोफेसर राजा राम शुक्ला भी शामिल होंगे। के के पाठक को हटाने की मांग को लेकर राजनीतिक दल पहुंचे राजभवन। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा बिहार की शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिससे कई लोगों के बीच नाराजगी बनी हुई है। इसी को लेकर बीते दिन बिहार के सभी राजनीतिक दलों के एक प्रतिनिधिमंडल, जिसमें पंद्रह सदस्य शामिल रहे, वो राजभवन पहुंचे और उन्होंने कहा कि के के पाठक तानाशाही रवैया अपनाए हुए हैं। वहीं राजभवन से निकलकर लौटे सीपीआई नेता प्रोफेसर संजय कुमार सिंह के द्वारा कहा गया कि राज्यपाल से उनकी मुलाकात काफी बेहतर रही। उन्होंने भरोसा दिया है कि इस मामले में वह कार्रवाई करेंगे। इसके अलावा विभाग द्वारा पेंशन रोके जाने से नाराज एमएलसी प्रोफेसर संजय कुमार सिंह के द्वारा कहा गया कि सभी जगह स्कूल खुलने का समय सुबह साढ़े नौ बजे होता है और शाम चार बजे तक छुट्टी का समय है, लेकिन यहाँ विभाग अलग ही आदेश दे रहे हैं। बता दें कि बीते दिन प्रतिनिधिमंडल में जो पंद्रह सदस्य रहे उनमें professor Sanjay Kumar Singh CPI, doctor Sanjeev Kumar Singh JDU, doctor Madan Mohan Singh Congress, Maheshwar Singh निर्दलीय, वीरेंद्र नारायण यादव जदयू, सर्वेश कुमार सिंह भाजपा, अजय कुमार सिंह राजद, समीर कुमार सिंह कांग्रेस, कुमार नागेंद्र राजद, doctor Sanjay Paswan Bhajpa, doctor Sachidanand Rai Jan Suraaj, doctor Ramvalli Singh Rajad, Premchandra Mishra Congress, Afaq Ahmad Jan Suraaj और रेखा कुमारी जदयू के नाम शामिल हैं।
इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक खत्म, ममता बनर्जी ने पीएम चेहरे के लिए इस नाम का रखा प्रस्ताव। बीते दिन देश की राजधानी दिल्ली में इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक आयोजित की गई, जिसमें पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के द्वारा पीएम चेहरे के रूप में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम का प्रस्ताव रखा गया, जिस पर मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस प्रस्ताव का समर्थन दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के द्वारा किया गया है। वहीं इस पर मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा कहा गया कि हमें चुनाव जीतने पर ध्यान देना चाहिए, सभी को लोग मिलकर काम करेंगे और सीट शेयरिंग को लेकर जिस राज्य में हमारे लोग हैं वो एक दूसरे से समझौता करेंगे। अगर समझौता नहीं बन सकता तो इंडिया गठबंधन के लोग निर्णय करेंगे, सांसद नहीं है तो पीएम की बात का क्या फायदा, इसलिए हमें कोशिश करनी है पहले हम जीत कराएं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन इस बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी और संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजीव रंजन सिंह, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, राज्यसभा सांसद मनोज झा, पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी, तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन, उद्धव ठाकरे और आदित्य ठाकरे, महबूबा मुफ्ती, कृष्णा पटेल और पल्लवी पटेल और सहित कई अन्य नेता शामिल हुए। ललन सिंह ने अपने क्षेत्र को लेकर संजय झा को लिखा पत्र। मुंगेर सांसद व जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह के द्वारा जल संसाधन मंत्री संजय झा को अपने क्षेत्र को लेकर पत्र लिखा गया है। बता दें कि इस पत्र को ललन सिंह के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर पोस्ट कर लिखा गया है कि हमारे संसदीय क्षेत्र मुंगेर के मोकामा के औंटा, हथीदह, मरौची, डुमरा का टाल क्षेत्र अन्य टाल क्षेत्रों से नीचा है। इस कारण इन टाल क्षेत्रों का पानी हरोहर नदी के माध्यम से नहीं निकल पा रहा। इसी वजह से तीन वर्षों से इन टाल क्षेत्रों में फसल बुआई नहीं हो पा रही है। इसकी जानकारी मुझे 16 दिसंबर को इन क्षेत्रों की यात्रा के दौरान प्राप्त हुई। इस संबंध में मैंने जल संसाधन मंत्री श्री संजय झा जी और विभाग के अपर मुख्य सचिव श्री चैतन्य प्रसाद जी से टेलीफोन से बात की और पत्र लिखकर आग्रह किया है कि जल संसाधन विभाग का एक उच्च स्तरीय दल जाकर इन टाल क्षेत्रों की समस्या का अध्ययन करे और टाल क्षेत्र के लिए जो योजना पूर्व से कार्यान्वित की जा रही है उसमें इन टाल क्षेत्रों के जल निकासी को भी शामिल करा लिया जाए। केकेआर ने खरीदा आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगा खिलाड़ी। बीते दिन आईपीएल 2024 का ऑक्शन हुआ, जिसमें ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क ने पैट कमिंस को पछाड़कर आईपीएल इतिहास का सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं। दरअसल कोलकाता नाइट राइडर्स के द्वारा मिचेल स्टार्क को चौबीस दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए में खरीदा गया है। ऐसे में अगर चौदह मैच में मिचेल के द्वारा चार ओवर में तीन सौ छत्तीस गेंद फेंके जाते हैं तो उनकी एक गेंद कोलकाता को सात दशमलव तीन लाख रुपए की पड़ेगी। वहीं पैट कमिंस को सनराइजर्स हैदराबाद के द्वारा बीस दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए में खरीदे गए। इसके बाद डेरिल मिशेल को चेन्नई सुपर किंग्स के द्वारा चौदह करोड़ में खरीदा गया। इसके अलावा पंजाब किंग्स के द्वारा क्रिस वोक्स को चार दशमलव दो करोड़ में खरीदा गया है। हर्षल पटेल को पंजाब किंग्स के द्वारा ग्यारह दशमलव सात पांच करोड़ रुपए में खरीदा गया। भारतीय तेज गेंदबाज शार्दुल ठाकुर को चेन्नई सुपर किंग्स के द्वारा चार करोड़ रुपए में खरीदा गया। रचिन रविंद्र को चेन्नई के द्वारा एक दशमलव आठ करोड़ रुपए में खरीदा गया। राजस्थान रॉयल्स के द्वारा रोवमैन पॉवेल को सात दशमलव चार करोड़ रुपए में खरीदा गया। हैरी ब्रुक को चार करोड़ दिल्ली कैपिटल्स ने खरीदा। ट्रेविस हेड को छह दशमलव आठ करोड़ में सनराइजर्स हैदराबाद के द्वारा खरीदा गया।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। महान कवि बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अठारह सौ छिहत्तर में राष्ट्रगीत वंदे मातरम की रचना की। महात्मा गांधी 1946 में श्रीरामपुर में एक महीने तक रुके। भारतीय गोल्फ संघ का 1955 में गठन हुआ। गोरख प्रसाद ने उन्नीस सौ सत्तावन में पद मुक्त होकर नागरी प्रचारणी सभा द्वारा संयोजित हिंदी विश्वकोश का संपादन भार ग्रहण किया। भारतीय गेंदबाज जासू पटेल ने उन्नीस सौ उनसठ में कानपुर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उनहत्तर रन देकर नौ विकेट लिए। तिरुपति बालाजी मंदिर में उन्नीस सौ पचासी में भगवान वेंकटेश्वर को पाँच दशमलव दो करोड़ रुपए की कीमत वाला हीरा जड़ित मुकुट चढ़ाया गया। संसद ने उन्नीस सौ अट्ठासी में बासठवें संविधान संशोधन के माध्यम से मतदान करने की आयु इक्कीस से घटाकर 18 साल करने संबंधी विधेयक को मंजूरी दी। भारत और पाकिस्तान उन्नीस सौ नब्बे में एक दूसरे पर परमाणु हमले न करने पर सहमत हुए। भारत और यूरोपीय संघ के बीच उन्नीस सौ तिरानवे में ब्रसेल्स में सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने दो हज़ार आठ में जमा कर्ज पर ब्याज दरें घटाई। उत्तर प्रदेश उद्योग व्यापार प्रतिनिधि मंडल के प्रांतीय चुनाव पर रोक लगी। विश्व स्कूल खेलों की मेजबानी भारत को मिली। भारत के प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ नेता और न्यायविद गोकर्णनाथ मिश्र का जन्म अठारह सौ इकहत्तर में हुआ। प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ मोतीलाल वोरा का जन्म उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ। उत्तराखंड के आठवें मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत का जन्म उन्नीस सौ साठ में हुआ। एक संत एवं समाज सुधारक संत गाडगे बाबा का उन्नीस सौ छप्पन में निधन हुआ। भारत और पाकिस्तान युद्ध के दौरान ले अरविंद दीक्षित का उन्नीस सौ इकहत्तर में निधन हुआ। भारतीय सिनेमा की सुंदर व प्रसिद्ध अभिनेत्रियों में से एक नलिनी जयवंत का दो हज़ार दस में निधन हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के बारे में। दरअसल पीआईबी ने ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से संबद्ध एक वेबसाइट सरकारी नौकरियों की पेशकश करने का दावा करती है और गैर वापसी योग्य पंजीकरण शुल्क के रूप में चार सौ पैंतीस रुपए की मांग कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह वेबसाइट भारत सरकार से संबद्ध नहीं है। Ministry of social justice and empowerment GOI की आधिकारिक website H T T P colon slash slash social justice dot G O V dot in है। अब आधार कार्ड में लिखी जन्मतिथि नहीं होगी मान्य। किसी दस्तावेज में जन्मतिथि के लिए अब आधार कार्ड मान्य नहीं होगा। अब आधार कार्ड के साथ जन्म प्रमाण पत्र पेश करना होगा, तभी संबंधित दस्तावेज मान्य होगा। बता दें कि नई व्यवस्था इसी महीने भारतीय विशिष्ट पहचान पत्र यानी कि यूआईडीएआई के द्वारा लागू की गई है। वहीं यह कदम सरकार के द्वारा इसलिए उठाया गया है ताकि आधार कार्ड में जन्म दिनांक में संशोधन कराकर तारीख, महीना, वर्ष बदलकर होने वाले फर्जीवाड़े को रोका जा सके। ऐसे में अब स्कूल कॉलेज में नामांकन, पासपोर्ट बनवाने समेत अन्य कामों में जन्म दिनांक सत्यापन के लिए जन्म प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। वहीं फैसले के बाद अब आधार कार्ड में नाम परिवर्तन, जन्मतिथि संशोधन की सुविधा का दुरुपयोग नहीं हो सकेगा।
व्हाट्सएप पर अपने सीक्रेट चैट को ऐसे करें हाइड। सोशल मीडिया के दिग्गज कंपनी व्हाट्सएप ने कुछ समय पहले ऐप में चैट लॉक फीचर यूजर्स को दिया है। इस फीचर की मदद से आप अपनी सीक्रेट चैट्स को पासवर्ड से लॉक कर सकते हैं। हालांकि लॉक करने के बाद भी इसमें एक समस्या ये थी कि चैट लॉक होने के बाद एक फोल्डर चैट लिस्ट के टॉप पर नजर आता था, जिसमें लॉक्ड चैट्स लिखा रहता था। इससे कोई भी ये जान सकता था कि आपने कुछ चैट्स लॉक की है। इस परेशानी को खत्म करने के लिए व्हाट्सएप ने कुछ समय बाद एक और नया फीचर हाइड लॉक फोल्डर का दिया। ऐसे में अगर आप भी चैट को लॉक करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप ऐप में जाएं और जिस भी व्यक्ति की चैट को आप लॉक करना चाहते हैं उसकी प्रोफाइल पर जाएं या देर तक उसके नाम पर क्लिक करें। प्रोफाइल के अंदर जाने पर आपको चैट लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा। इसे ऑन करते ही फिंगरप्रिंट लॉक द्वारा आपकी ये चैट लॉक हो जाएगी और एक अलग फोल्डर में चले जाएगी। एक बार चैट लॉक होने के बाद जब आप लॉक्ड फोल्डर में जाएंगे तो यहाँ टॉप राइट कॉर्नर पर आपको तीन डॉट दिखेंगे, इस पर क्लिक करें और यहाँ आपको हाइड लॉक्ड चैट का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक पासवर्ड दर्ज करना होगा जो आपको लॉक स्क्रीन पासवर्ड से अलग होना चाहिए ताकि प्राइवेसी बनी रहे। पासवर्ड सेट करने के बाद आपकी लॉक्ड चैट्स गायब हो जाएगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, bihar police, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है हमारा पहला सवाल है हाल ही में एशियाई विकास बैंक ने 100 भारतीय शहरों में स्वच्छता में सुधार और अपशिष्ट प्रबंधन को बढ़ावा देने हेतु कितने डॉलर आवंटित किए हैं? Option A 200 million dollar, option B 100 million dollar, option C 300 million dollar, option D 500 million dollar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 200 मिलियन डॉलर। अगला सवाल, हाल ही में freedom of the city of London award से कितने भारतीय बैंकरों को सम्मानित किया गया है? Option A 5, option B 8, option C 7, option D 10। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 8। अगला सवाल, 6 अप्रैल 1919 को patna में एक विशाल जुलूस का नेतृत्व निम्न में से किसने किया? Option A Syed Hasan Imam, option B Mazharul Haque, option C Rajendra Prasad, option D Sachchidanand Sinha. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सैयद हसन इमाम। अगला सवाल, बिहार में अगला सवाल बिहार में रॉलेट एक्ट के विरुद्ध आंदोलन कब आरंभ हुआ? ऑप्शन ए फरवरी 1920, ऑप्शन बी फरवरी 1919, ऑप्शन सी मई 1919, ऑप्शन डी जनवरी 1919। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फरवरी 1919। अगला सवाल, विदेशिया किस राज्य का लोकप्रिय नाट्य नृत्य है? Option A Jharkhand, option B Madhya Pradesh, option C Rajasthan, option D Bihar.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बिहार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है नन्नू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, राजीव कुमार, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, सदुल्ला पलवी, अरशद अंसारी, अतीक खान, हलीश्वर कुमार, अनवर करीम खान, सुनील कुमार, संतोष कुमार तिवारी, मोहम्मद सकीर हुसैन, प्रहलाद कुमार, मोहम्मद असलम, धनंजय कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार इंडिया गठबंधन से पीएम चेहरे के लिए किस नेता को उम्मीदवार होना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।